नमस्कार दोस्तों, Technical Farming में आपका फिर से स्वागत है। मैं कुलदीप सिंह। ये जो देख रहे हैं आप, ये केंचुआ खाद का बेड है, वर्मी कंपोस्ट। केंचुआ खाद बहुत अच्छी ऑर्गेनिक खाद होती है जो फसलों को बढ़ने में सहायक होती है और इसे तैयार करना बहुत आसान है। पहले जो मॉडल बताए जाते थे उनमें काफ़ी खर्च होता था, किसान उस खर्च को नहीं कर पाता था, इसलिए केंचुआ खाद की तरफ उनका रुझान नहीं हो पाया जितना होना चाहिए था। लेकिन IARI पूसा के प्रधान वैज्ञानिक डॉक्टर शिवा धर मिश्रा जी ने केंचुआ खाद बनाने की बहुत सरल विधि तैयार की है। बेहद कम लागत में आप बहुत अच्छी केंचुआ खाद घर पर या अपने खेत में तैयार कर सकते हैं। बस आपको गोबर और कुछ थोड़ी सी और चीज़ों की ज़रूरत होगी। ये विधि क्या है और डॉक्टर शिवा धर मिश्रा जी ने इसे कैसे तैयार किया है, इसकी पूरी जानकारी खुद डॉक्टर साहब देंगे, इसलिए फिल्म को पूरा ज़रूर देखें ताकि आप भी अपने यहाँ पर केंचुआ खाद आसानी से तैयार कर पाएँ। क्योंकि केंचुआ खाद मैंने जैसे बताया ऑर्गेनिक खाद जो होती है उनमें बहुत अच्छी खाद है, इसलिए फिल्म पूरी जरूर देखें। ये दोनों मॉडल डॉक्टर साहब ने कैसे तैयार किए, डॉक्टर साहब खुद बताएं। डॉक्टर साहब आप बताइए कि ये क्या मॉडल है।
देखिए, जो पक्के वाले मॉडल थे उनमें बहुत सारा ईंट, सीमेंट, गारा ये सब लगा के स्ट्रक्चर तैयार करना, शेड बनाना, तो बहुत सारी लागत आ जाती थी। तो हमने सोचा किसान भाइयों को हम ऐसी चीज़ बताएं जो कि बहुत आसान हो और अपने घर पे ही अपना सकें। तो ऐसा होता ही है, किसान भाइयों के पास पेड़ होते हैं, उनके घर के पास कोई पेड़ हो तो पेड़ की छाया में भी हम इस तरीके से इसकी खाद बना सकते हैं। इसमें आपने देखा होगा कि कोई भी अलग से हमने चीज़ नहीं लगा रखी है, सिर्फ गोबर और थोड़ा बहुत जो जैव पदार्थ है, पेड़ों की पत्तियां हैं, भूसा है, ये मिलाकर और इनको इनके लिए ये बेड तैयार की है। और इसमें वर्मी, वर्मी कंपोस्टिंग की जो गति है, जो वर्मी वर्म्स के काम करने की जो गति होती है, वर्मी कंपोस्ट बनने का समय होता है, बहुत कम लगता है। इसमें बहुत तेज़ी से होता है और ये बहुत बड़ी अच्छी खाद बन के तैयार हो जाती है। तो इसमें आपने देखा होगा कि इसको पेड़ के नीचे भी कर सकते हैं, आपके घर में छप्पर है उसमें किनारे पे भी कर सकते हैं, तो छोटे पैमाने पे भी कर सकते हैं। अगर ज़्यादा जगह है और ज़्यादा जगह आपके छाया है तो आप किसी बाग में भी कर सकते हैं। बाग में जैसे आम का बाग है, पेड़ों के बीच में लाइनें हैं, उनके में भी लगा के आप जितना चाहें उतना कर सकते हैं। तो ये एक ऐसा तरीका है जिसमें हमें बाहरी चीज़ें बहुत कम लानी है, सिर्फ आपको केंचुए लेके उसमें डाल देना है और इस तरीके के ढेर बना के आपको उनमें वर्मी कंपोस्टिंग बहुत अच्छी कर सकते हैं। दूसरा तरीका यह है कि थोड़ा और इसको रिफाइन करें कि हम अगर देखें कि ये ज़्यादा फैल जा रहा है, ढेर सही सा नहीं बन रहा है, तो इसके लिए अब खेत में तो हमारे धान का पुआल भी तैयार होता है, मक्के के डंठल भी तैयार होते हैं, ज्वार बाजरा जहाँ भी जो खेती की जाती है, अरसों, सरसों के डंठल हैं, अरहर के डंठल हैं, इन सबसे आप देखें एक बढ़िया बंडल सा बनाइए और उस बंडल से एक इस तरीके का एक स्ट्रक्चर तैयार कर लीजिए। जैसे हमने यहाँ से धान का ये तैयार किया हुआ है, धान का जो बंडल बना के और उस बंडल को जो ढेर लगाते हैं उसके चारों तरफ लगा देते हैं। तो पीछे हमने जो ये बेड बनाई हुई है, ये धान के बंडल से तैयार की हुई है। तो इसमें आप छोटे-छोटे करके आप अपने घरों के छप्पर में या जहाँ भी आपके पास जगह है उस जगह में आ, ये खाद बना सकते हैं। तो ये बड़ी आसान तरीका है। इसमें आपने देखा कि बाहर की कोई भी चीज़ हम प्रयोग नहीं कर रहे। हाँ, ऊपर की परत के लिए जैसे इसमें हमने अभी टाट डाला हुआ है, इस टाट की जगह हम धान का पुआल भी डाल सकते हैं, किसी भी फसल का अवशेष डाल सकते हैं। ये ढक के रखने के लिए, ढक के रखने से दो फायदे होते हैं। एक तो कुछ ऐसे जैसे पक्षी है, चूहा है, छछूंदर है, ये सब केंचुओं को खाते हैं। तो अगर ये पड़ जाता है तो वो उनका प्रकोप कम होता है। जैसे मोर है, मोर भी आके इन केंचुओं को खा जाते हैं। तो इस तरीके के बहुत सारे पक्षी, कौए हैं, कौए भी आके खा जाते हैं। तो इन सब से बचने के लिए अगर भूसा पड़ा रहे ऊपर या टाट पड़ा रहे या भूसे की जगह कुछ और भी ऐसी चीज़, पॉलीथीन नहीं डालना चाहिए आपको। कभी भी पॉलीथीन डालने की कोशिश मत करिए, इससे जो हवा का संचार है वो कम हो जाएगा और केंचुए की गति धीमी पड़ जाएगी। तो इस प्रकार से आपके घर पे जो उपलब्ध मटेरियल है उसी को डालिए और इस आसान विधि से और सस्ती विधि से आप खाद बना सकते हैं।
केंचुआ खाद डॉक्टर साहब कितने दिन में तैयार हो जाती है?
देखिए, अगर जो पक्की वाली विधि हमने जो बताई है, जिसमें पक्का था, उसमें बताते हैं कि तीन महीने में पहली लॉट तैयार होती है, उसके बाद डेढ़ महीना दो महीना तक भी लगता है। लेकिन इस विधि से जो खुले में हम बनाते हैं, इसमें मौसम के हिसाब से थोड़ा अंतर होता है, नहीं तो ये एक महीने तीन हफ्ते से लेके और तीन महीने तक का समय इसमें लगता है। ये निर्भर करता है कि बाहर का तापमान कैसा है। सर्दियों में ये गति धीमी पड़ जाती है, जबकि गर्मियों और बरसात में हमने देखा है कि लगभग दो हफ्ते में भी खाद बन के तैयार हो गई है। तो और दूसरी बात है, केंचुओं की संख्या पे भी निर्भर करती है।
अच्छा,
अगर बहुत कम केंचुए होंगे तो टाइम ज़्यादा लगेगा, अगर केंचुए ज़्यादा होंगे तो टाइम कम लगेगा।
कितने गोबर में कितने केंचुए डालें, शुरुआत कोई करना चाहे तो कैसे?
हम ये शुरुआत करते हैं, जैसे ये ढेर हमने लगाया हुआ है, इसमें लगभग डेढ़ मीटर ढेर में इसकी ऊंचाई है आधा मीटर, मतलब पचास सेंटीमीटर, ढाई दो ढाई फीट के करीब हम रखते हैं। चौड़ाई भी लगभग इतनी रखते हैं, एक मीटर के करीब चौड़ाई रख सकते हैं। तो इसमें एक मीटर लंबाई में हमें कम से कम एक हज़ार केंचुए छोड़ने ज़रूरी होते हैं। एक हज़ार केंचुए अपना काम शुरू करते हैं और जब सीजन में जब ये बन के तैयार होती है तो वही एक हज़ार केंचुए बढ़ के चार पाँच हज़ार केंचुए में परिवर्तित हो जाते हैं। तो आपके केंचुए भी बढ़ते हैं और खाद भी बन जाती है। जो ढेर बनाते हैं उसमें ये बात ध्यान रखनी ज़रूरी है कि इसकी ऊंचाई ढाई फुट से ज़्यादा ना हो। अगर ज़्यादा ऊंचाई हो जाएगी तो इसमें गर्मी बढ़ जाएगी और केंचुए मर जाएंगे। तो ऊंचाई ढाई फीट हो गई और उस ढाई फीट को बर्दाश्त करने के लिए लगभग एक मीटर चौड़ाई और लंबाई जितनी आपके पास जगह हो, लंबाई एक मीटर भी रख सकते हैं, दो मीटर भी रख सकते हैं, पाँच भी दस, जितनी जगह आपके पास हो, तो इस ढेर की लंबाई आप अपने हिसाब से कर दे सकते हैं। लेकिन एक मीटर लंबाई में हमने जो बताया एक हज़ार केंचुओं की आवश्यकता होती है। अगर पाँच मीटर लंबी आपकी ऐसी लाइन है तो पाँच हज़ार केंचुए इसमें डालिए और वो अपना काम शुरू कर देंगे।
तो डॉक्टर साहब इसमें केंचुए कहाँ से मिलेंगे और वो केंचुए जो है क्या क्या उनमें डालना, गोबर के अलावा और क्या डालना, या प्योर गोबर से बन जाती है?
देखिए, गोबर से बहुत अच्छी खाद बनती है।
तो आप प्योर गोबर से भी बना सकते हैं। इसके अलावा प्योर गोबर के अलावा आपने देखा होगा जानवरों के पास बचा खुचा चारा होता है, जानवरों की बिछाली होती है, घरों में निकलने वाला बहुत से तरीके का सब्जी और उसका सबका कचरा होता है, ये सारा का सारा हम प्रयोग कर सकते हैं। नहीं तो भूसा भी प्रयोग कर सकते हैं, उसमें किसी भी फसल का भूसा जो पड़ा हुआ है, थोड़ा ख़राब हो गया है, जो जानवरों के खाने योग्य नहीं है, उसको भी हम गोबर के साथ मिला सकते हैं। लेकिन अगर बेस गोबर है और बाकी चीज़ें ऊपर से मिलाई गई हैं, कम से कम 20 परसेंट गोबर, बाकी 80 परसेंट तक भी हम आधा सड़ा हुआ बाकी ये चीज़ें जो बताई हैं वो मिला सकते हैं। लेकिन गोबर अगर हो तो ये हमेशा केंचुए बहुत अच्छे चलते हैं। जब ये इस तरीके से हमने ढेर लगा लिया, उसमें केंचुए छोड़ दिए, उसके बाद हमें इसमें नमी सही रखनी पड़ती है, ये सूखने न पाए ढेर। और उसका बड़ा आसान तरीका है कि नमी कितनी रखें। बहुत सारे किसान भाई कहते हैं इतने प्रतिशत हम कैसे जानेंगे, तो सबसे बढ़िया तरीका है आप हाथ में मटेरियल उठाइए और उसको दबाइए। अगर आपकी उंगलियों के किनारों से पानी निकलने लगता है तो समझ लीजिए नमी ज़्यादा हो रही है। अगर आपने हाथ में दबा के लड्डू बन गया और वो फूटा नहीं तो समझ लीजिए नमी सही है। और अगर हाथ में दबाने से और मुट्ठी खोलने पे लड्डू वो फूट गया तो समझ लीजिए नमी की कमी है। तो ये तीन तरीके याद रखिए, आप बस हाथ में उठाइए, इससे आसान तरीका और कुछ नहीं हो सकता। ना आपको प्रतिशत नमी देखनी है कि कितने प्रतिशत है, कितना वजन पानी है, कितना डालें नहीं डालें। सबसे बढ़िया तरीका आप हाथ से ही पता कर सकते हैं कि कितना इसमें पानी है और कितना होना चाहिए। दूसरा, नमी के बाद फिर आज ऐसा देखा गया है कि जब पानी पड़ता रहता है ऊपर, तो जो ढेर लगाते हैं उस ढेर में थोड़ा कठोरता सी आने लगे, ऊपर की परत सख्त होने लगती है। तो आप देखें परत सख्त हो गई है तो एक हफ्ते में करीब थोड़ा-थोड़ा पंजे से, इस तरीके के पंजे आते हैं एक हमारे उपलब्ध हैं बाज़ार में, उन पंजों से थोड़ा-थोड़ा इसकी गुड़ाई सी ऊपर की परत की कर देते हैं, तो उससे इसमें हवा का संचार भी होता है और ये भुरभुरी परत बनी रहती है। और
तो कैसे पता चले कि गोबर की खाद अब तैयार हो गई है?
हाँ, ये बहुत अच्छा सवाल है और ज़्यादातर हमारे किसान भाई इस चीज़ को जानना चाहते हैं। आप देखेंगे जब हमने शुरू में डाला था गोबर और सब चीज़ दिखाई दे रही थी, लेकिन जब खाद बनके तैयार होती तो आपको दूर से दिखेगा कि जैसे चाय बनने के बाद जो पत्ती बचती है उस पत्ती को अगर सुखा दें तो एक भुरभुरा टाइप का पदार्थ तैयार दिखेगा और आप ये नहीं पहचान पाएंगे किस चीज़ से आपने खाद बनाई थी केंचुए की, गोबर डाला था कि भूसा डाला था कि क्या डाला था। जब आपको देखें चाय पत्ती जैसा तैयार हो गया है, फिर उसका तरीका है अलग-अलग तरीके से उसको इकट्ठा करते हैं, छानते हैं और फिर प्रयोग करते हैं। बिल्कुल।
केंचुआ खाद की दूसरे जो जैविक खाद की तुलना अगर करें तो इसमें कितना पोषक तत्व हो, क्योंकि कई बार इसके बारे में गलतफहमी भी फैलाई गई है कि इसमें कैडमियम होता है, इसमें वो नुकसान होता है, ये केंचुए विदेशी हैं इसलिए इनसे खाद मत बनवाइए।
देखिए, ये बहुत सारे लोगों की अलग-अलग सोच है, अलग-अलग समझ है। भाई सीधी सी बात है, कोई भी पोल्यूटेंट, कोई भी प्रदूषक तभी आएगा जब किसी बाहरी स्रोत से इसमें आए। तो बाहरी स्रोत से जब हम उसमें डालेंगे नहीं तो कहाँ से केंचुए अपने तरफ से कुछ नहीं बनाते हैं। ये मैं बिल्कुल साफ करने देना, कर देना चाह रहा हूँ कि केंचुए इस तरीके के जो एलिमेंट्स हैं, मिनरल हैं, जिन्हें हम बताते हैं कि ये हैवी मेटल हैं, ऐसा केंचुए के शरीर में ऐसी कोई फैक्ट्री नहीं होती है कि वो खुद ये चीज़ बनाने लगें। तो इस चीज़ को दिमाग से बाहर रखना चाहिए कि केंचुए पोल्यूशन करते हैं या इस तरीके से वो कहते हैं। हाँ, आप कहते हैं कि ये विदेशी केंचुए हैं या देसी केंचुए हैं। केंचुए की अगर देखा जाए कई हज़ार प्रजातियाँ उपलब्ध हैं विश्व में, और जिसमें अपने भारत में ही करीब एक हज़ार के करीब प्रजातियाँ अगर ढूंढो तो मिल जाएंगी। उसमें कुछ गहरे मिट्टी वाले होते हैं, कुछ ऊपर रेंगने वाले होते हैं, कुछ बरसात में दिखाई देते हैं, कुछ सिर्फ ये सड़े गले पदार्थ ही खाते हैं। तो हम तीन चार प्रजातियाँ ऐसी हैं, जैसे आइसिना फेटिडा है, तो इस प्रजाति को लेके और इसका चूँकि इसका नेचर होता है, इसका स्वभाव होता है कि अगर इसको खाना मिलता रहे तो ये ऊपर ही रहेगा, उसी गोबर में रहेगा, उसको खाएगा, ना ये बाहर भागेगा और ना ये नीचे ज़मीन में जाएगा, क्योंकि इसकी हैबिट में ही नहीं है, इसका स्वभाव ही नहीं है। तो इससे क्वालिटी पर, उसकी जो गुणवत्ता है खाद पर, उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। और हमेशा ये चूँकि आहार नाल से निकल के पूरा को पूरा पदार्थ आता है, तो ये प्रचुर मात्रा में पोषक तत्व से तो भरपूर होता है, ये साथ में बहुत सारे एंजाइम, बहुत सारे हार्मोन भी होते हैं जो कि इसमें होते हैं, जो कि पौधों के लिए फ़ायदेमंद होते हैं।
तो दोस्तों, जैसे डॉक्टर शिवा धर मिश्रा जी ने बताया, आप बहुत आसान तरीके से केंचुआ खाद बना सकते हैं। मैं एक बार शॉर्ट में दोबारा से बता देता हूँ। आपको गोबर की ज़रूरत होगी, केंचुओं की ज़रूरत होगी। उसके बाद आप ये ऐसा बंड बनाएं और उसमें गोबर डालकर केंचुए छोड़ दें। एक मीटर लंबाई और एक मीटर चौड़ाई में एक हज़ार केंचुओं की ज़रूरत होगी। इस विधि के अलावा दूसरी विधि ये है, इसमें सीधे गोबर आप डालते जाएं, एक मीटर डेढ़ फीट की ऊंचाई तक और एक मीटर की चौड़ाई तक गोबर डालते जाएं और उसमें केंचुआ छोड़ दें। आपकी एक से डेढ़ महीने में बहुत अच्छी खाद तैयार हो जाएगी। ऊपर आप ऐसे उसको ढक दें ताकि केंचुओं को कोई नुकसान ना हो, और छांव के नीचे ज़रूर रखें, क्योंकि पेड़ की छांव हो या किसी बाग में हो तो आसानी से केंचुए खाद बनाएंगे। इस तरह से आप बहुत अच्छी खाद बना पाएंगे और ये खाद बहुत न्यूट्रिशनल रिच होती है और यूरिया, डीएपी और दूसरे रासायनिक तत्वों की विकल्प के तौर पर आप प्रयोग कर सकते हैं। नमस्कार, जय हिंद।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।